हेलो दोस्तों, Plus Point के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है niket shah. दोस्तों आज के इस लेक्चर में बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने वाले हैं, वो है 3 Phase distribution board के बारे में। बेसिकली 3 Phase distribution board काफ़ी सारे लोग अलग-अलग किस्म से बनाते हैं, लेकिन आज जो मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ बेसिकली एक meter की तो हमें ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो अनऑथराइज्ड हो जाएगा। तो हम लोग सबसे पहले एक इलेक्ट्रिक meter लेंगे, उसके बाद एक वोल्टेज प्रोटेक्टर लेंगे, साथ ही साथ एक आरसीसीबी का प्रयोग करेंगे और एक 3 पोल एमसीबी का प्रयोग करने वाले हैं। इन चीज़ों को लेकर मैं 3 Phase distribution board बनाने वाला हूँ। अभी आप बोलेंगे सर इन इन्हीं चीज़ों का क्यों लिया, हम लोग तो दूसरी सब चीज़ें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए वो भी एग्जाम्पल में पहले बता देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक डायग्राम है जहाँ पे आप देख सकते हैं एनर्जी meter के बाद में एक आपको आरसीसीबी लगा हुआ है या जिसको एमसीसीबी बोलते हैं वो लगा हुआ है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ एमसीबीज है और हमारे सिंगल पोल और डबल पोल एमसीबीज है, ठीक है। इस तरीके से भी आप कनेक्शन लगा सकते हो, या जैसे कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है सेम टू सेम है, खाली इसमें आरसीसीबी और आरसीसीडी या आरसीबीओ का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। या कुछ कुछ लोग उन सबको चीज़ को छोड़ के खाली एमसीबी पे ही ले लेते हैं, ये देख सकते हैं आप एमसीबी पे ही ले सकते हैं और उसके बाद में सिंगल पोल एमसीबी से लेकर घर के डिस्ट्रीब्यूशन में दे सकते हैं। ऐसा भी कनेक्शन कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया सिंगल या डबल एमसीबी ले लिया एक, उसके बाद में सिंगल सिंगल पोल के एमसीबी ले लिया और उसके साथ में डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया। ये भी कनेक्शन है। आप जो मैंने आपको अलग-अलग जो मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड बताया वो सिंगल फेज और ट्रिपल फेज में जनरली सेम रहता है, लेकिन आज के इस वीडियो में जो हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं वोल्टेज प्रोटेक्टर, आरसीसीबी और 3 पोल एमसीबी का यूज़ करेंगे। अभी आप बोलेंगे सर इसका ही यूज़ क्यों करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगा क्यों मैंने इसका यूज़ किया, ठीक है। एक अगर परफेक्ट आपके घर का या आपके बिल्डिंग का अगर एक परफेक्ट आपको, अ, डिस्ट्रीब्यूशन करना है 3 Phase का, तो आप इन चीज़ों को इस्तेमाल में लोगे तो ज़्यादा बेहतर रहता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो meter से ही बात करते हैं, एक एक पॉइंट को हम लोग लेने वाले हैं। सबसे पहले meter से लेते हैं। इलेक्ट्रिक meter जो रहता है ना, उसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आपका लाल कलर का फेज जो है, 3 Phase होता है आर जी बी, तो रेड वाला इधर आया है, ये आउटपुट है, ये इनपुट है। वैसे ही येलो कलर का इनपुट है, रेड येलो कलर का आउटपुट है, ब्लू कलर का इनपुट है, ब्लू कलर का आउटपुट, ये 3 Phase हो गए। और ये न्यूट्रल का इनपुट है, न्यूट्रल का आउटपुट है। इस तरह से एनर्जी meter में बेसिकली कनेक्शन लगाए जाते हैं, ठीक है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। इन कनेक्शंस के बाद हमें सबसे पहले जो लगता है वो है वोल्टेज प्रोटेक्टर। भाई वोल्टेज प्रोटेक्टर क्या रहता है, तो बेसिकली ये अंडर वोल्टेज, ओवर वोल्टेज सबको प्रोटेक्ट करता है। बेसिकली हम लोग हमारे लिए प्रोटेक्शन का काम करता है। आगे देखते हैं इसके फीचर्स क्या क्या है, लेकिन फिलहाल आप ऐसा समझो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट डिवाइस है, ठीक है। तो इसके अंदर कनेक्शन कैसे होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे जो एन लिखा हुआ है वहाँ पे न्यूट्रल का वायर कनेक्ट हो जाएगा, और बाकी के जो 3 Phase है T one T two three three, वहाँ पे हमारे तीनों Phase के टर्मिनल है जहाँ पे आपको लग जाएंगे, ठीक है। ये लगने के बाद ऊपर की तरफ से हमें आउटपुट मिलेगा, यानी कि इसका इनपुट जो है नीचे की तरफ रहता है, आउटपुट जो है ऊपर से निकलता है। देख सकते हैं यहाँ पे आउट लिखा हुआ है और यहाँ पे इन लिखा हुआ है, ठीक है। ये हमारे वोल्टेज प्रोटेक्टर हो गया। इसके बाद में क्या लगेगा, इसके बाद में हमारा लगेगा आरसीसीबी।
तो आरसीसीबी जो रहता है ना, इसमें भी आपको देख रहे हैं चार कनेक्शन नजर आ रहे हैं, एक न्यूट्रल का है और तीन जो है वो फेज का रहता है। तो इसका जो इनपुट रहता है वो ऊपर की तरफ रहता है, यानी कि वोल्टेज प्रोटेक्टर से जो कनेक्शन लगता है वो आरसीसीबी में ऊपर की तरफ लगेगा और नीचे से हमें आउटपुट मिलेगा। ठीक है, इतना समझ में आया, इतना सिंपल था। ठीक है, अभी आगे बढ़ते हैं। अभी हम लोग लेने वाले हैं थ्री पोल की एमसीबी। ये थ्री पोल एमसीबी जो रहता है, इसमें कैसे, क्यों मैंने थ्री पोल लिया, इसके पीछे रीजन है, मैं आपको आगे बताऊंगा वो भी। फिलहाल यहाँ पे कैसे होगा ना, इसके अलावा और एक चीज़ लेनी पड़ेगी, बस बार। ये न्यूट्रल के लिए बस बार लेंगे, यानी होगा क्या, कनेक्शन जो रहता है कुछ इस प्रकार से होगा, जो न्यूट्रल का वायर निकलेगा ना आउटपुट में, वो बस बार में कनेक्ट हो जाएगा और बाकी की जो तीन फेज के वायर्स है वो ये जो अलग अलग एमसीबीज है उसके साथ में कनेक्शन कर लेंगे। अभी आपको क्या लगता है, इसमें कुछ और खामियां लग रही है क्या? कनेक्शन हो गया कंप्लीट, क्या लगता है आपको? दो मिनट वीडियो को पॉज कीजिए और नीचे कमेंट में लिखिए कि ये प्रॉब्लम हो सकता है या ये कनेक्शन बाकी है करके। ठीक है, तब तक जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में भी बहुत सारे कोर्सेज कर दिए। हम लोग ने ऑनलाइन में जैसे वायरमैन हो गया, सोलर हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, mobile repairing, laptop repairing, Arduino, robotics, programming, animation, बहुत सारे अलग अलग प्रकार के कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का नाम है Plus Point Training. ये आपको गूगल प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। ये अगर आप डाउनलोड करोगे ना, उसके अंदर सारी जानकारी है online courses के रिलेटेड। अगर आपको और भी अधिक जानकारी चाहिए online courses के रिलेटेड, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, साथ ही साथ सारी डिटेल प्रोवाइड कर दूंगा कि online courses कैसे चलता है। ठीक है, तो चलिए अभी हम लोग ने यहाँ पे देखा था कि न्यूट्रल का मैंने बस बार में लगा दिया और तीन फेज को इस तरह से अलग अलग लगा दिया। मैंने आपको पूछा था एक क्वेश्चन कि इसमें कुछ आपको और कनेक्शंस लगाने बाकी है क्या? हाँ बिल्कुल बाकी है। जैसे कि आपको यहाँ पे मालूम है कि ये जो थ्री पोल की स्विच है, बराबर है, तो तीनों फेज वायर आप यहाँ पे अटैच कर सकते हो एक ही पोल में। लेकिन मैंने क्या किया यहाँ पे, मैंने क्या किया है, तीनों के लिए अलग अलग लिए हुए, बराबर है। तो यहाँ पे इंटरकनेक्ट करने पड़ेंगे इस तरीके से, ठीक है। जब भी इंटरनेट इंटरकनेक्ट करोगे तभी जाके ये जो रहेगा वो एक फेज का पूरा पीस एमसीबी बन जाएगा, ये दूसरे फेज का एमसीबी बन जाएगा, तीसरे फेज का एमसीबी। अगर मैं इस तरह से भी कर सकता था कि ये जो कनेक्शन पहले का इधर लिया, दूसरे का मैंने इधर लिया और तीसरे का इधर लिया, तो मुझे ये दो की अलग जरूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन मुझे ज़्यादा कनेक्शन चाहिए रहेगा या मुझे बिल्डिंग के लिए मैं समझो कुछ करना चाहता हूँ डिस्ट्रीब्यूशन, तो मुझे ये कनेक्शन के लिए मैंने तीन पोल के ऐसे एमसीबीज लिए। अभी समझ में आना तीन पोल क्यों, क्यों लिया। अच्छा, पोल जो रहता है ना वो उसमें भी अलग अलग प्रकार है। अगर आप सिंगल पोल लेंगे ना तो आपके खाली एक ही सप्लाई आएगा, मतलब जो फेज रहेगा वो आएगा, न्यूट्रल डायरेक्टली कनेक्ट करना पड़ेगा। ड्यूअल पोल भी आता है जिसमें न्यूट्रल और फेज को आप इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। तीन पोल वाले जो मैंने बताया कि आपकी एक आर वाई बी जो तीनों तीनों लाइन जो है ना मेन लाइन, वो यहाँ पे लग सकती है। लेकिन मैंने यहाँ पे क्या किया, तीनों मेन लाइन को नहीं लगाया, एक ही मेन लाइन लिया और उसके साथ में कनेक्शन कर लिया, इंटरकनेक्शन, ठीक है।
क्योंकि मुझे आगे कनेक्शन और बढ़ाना है इस वजह से। अच्छा, इसमें फोर पोल वाला भी आता है, फोर पोल में एक न्यूट्रल भी लग सकता है और तीन जो है वो आपकी मेन लाइन भी लगा सकता है। इस तरीके से भी आप कनेक्शन कर सकते हो। समझ में आया? फोर पोल, तो ऐसे single pole, double pole, three poles और फोर पोल्स आप लगा सकते हो। तो हम लोग ने यहाँ पे जो इस्तेमाल किया था वो थ्री पोल्स का किया था, ठीक है। तो अभी कुल मिला के हम लोग ने तीन मेन चीजों का यूज किया, वोल्टेज प्रोटेक्टर, आरसीसीबी और थ्री पोल एमसीबी। अभी तक हमारा डायग्राम खत्म नहीं हुआ, आगे और भी है कनेक्शन, लेकिन अभी मैं पहले बता देता हूं आपको कि ये जो वोल्टेज प्रोटेक्टर क्या-क्या प्रोटेक्ट कर सकता है, यानी कि क्यों हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। तो इसका इस्तेमाल जो रहता है वो ओवर वोल्टेज से प्रोटेक्ट करता है हमें, अंडर वोल्टेज यानी कि वोल्टेज अचानक से बढ़ जाता है या वोल्टेज कम होता है तो, या वोल्टेज में फ्लक्चुएशन होता है या ओवर करंट जाता है, ये चार चीजों से हमें प्रोटेक्शन करने का काम करता है। हालांकि ओवर करंट जो रहता है ना वो फीचर जो रहता है कुछ में एप्लीकेबल है कुछ में नहीं है। ज्यादातर ये ओवर वोल्टेज या अंडर वोल्टेज के लिए प्रोटेक्शन के लिए काम करता है। इतना समझ में आया? ठीक है। अभी आरसीसीबी का इस्तेमाल क्यों करते हैं? तो ये over current, overload, short circuit या earthing problem, majorly earthing problem या शॉर्ट सर्किट को ये मेजरली रोल प्ले करती है उसके बेसिस पर। ओवरलोड या ओवर करंट पे हम लोग मतलब बोल सकते हैं कि ना के बराबर काम करता है, लेकिन इसका जो मेन काम है वो शॉर्ट सर्किट और अर्थिंग। शॉर्ट सर्किट का मतलब ही ओवर करंट। समझ में आई बात? ठीक है। अभी एमसीबी का इस्तेमाल क्यों करते हैं? यहाँ पे ओवर करंट, ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट के ऊपर काम करता है। ये बेसिकली ये ओवरलोड या ओवर करंट के लिए काम करता है। अब ये तीन चीजों का समझ में आया क्यों इस्तेमाल किया है तीन चीजों का? इसके लिए मैंने आपको बोला कि हमारे घरों में इस तरह से लगा सकते हैं। अच्छा, अभी मैं आपको डायग्राम बताता हूँ। ये देखो, ये समझो हमारी बिल्डिंग है, बिल्डिंग में समझो ये हमारे ऑफिस है, उसमें तीन फ्लोर है, आ, हमारे लिफ्ट भी है। तो मैंने आपको क्यों बताया मैंने थ्री एम सी थ्री पोल का एमसीबी लिया है, इसका रीजन देखो, एक एमसीबी से मैंने यहाँ पे सप्लाई दे दिया, दूसरे से मैंने यहाँ पे दिया, तीसरे से मैंने यहाँ पे दिया, तीनों से मैंने और एक कनेक्शन लेकर यहाँ पे अलग से लिफ्ट के लिए सप्लाई दिया। तो आप इस तरह से डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए जगह रखी है आपने। अभी समझ में आया मैंने क्यों रखा था थ्री पोल। अच्छा, अभी यहाँ पे समझो मैं लोड कनेक्ट करना चाहूँ तो मैं कैसे करूंगा? आप बोले कि सर आपने तो यहाँ पे एक फेज दिया और यहाँ से बढ़ा दिया, दूसरा फेज यहाँ पे डाला और उसको बढ़ाया यहाँ पे, तो इसका मैं इस्तेमाल कैसे करूंगा? अगर मैं समझो डायरेक्टली लोड को कनेक्ट करने की कोशिश करूंगा डायरेक्टली, तो मैं क्या करूँगा, मान लो एक पंखा लिया, तो यहाँ पे पंखे का जो पॉजिटिव है यानी कि जो Phase है वो मैंने इस तरह से लगाया और न्यूट्रल बस बार में लगा दिया, इस तरह से लगा सकते हैं। लेकिन टेक्निकली इस तरह से नहीं लगता है। मैंने आपको जैसे बताया कि हम लोग और आगे बढ़ाते हैं, समझो हमारे घरों में लेकर आए, एक Phase से हमारे सप्लाई लेकर आए, तो हमको क्या लगेगा, घर के अंदर समझो मैंने टू पोल एक एमसीबी लगा दिया, क्योंकि आगे सब मेरे प्रोटेक्शन डिवाइस लगे इसलिए मैं प्रोटेक्शन वापस से नहीं लगाऊंगा। यहाँ पे मैं टू पोल एक एमसीबी लगा के फिर सिंगल पोल एमसीबी ले लूंगा, ठीक है। तो आपके घर में जो मेन रहेगा वो टू पोल एमसीबी रहेगा। तो यहाँ पे कनेक्शन कैसे, अच्छा और एक चीज मुझे लगेगी, एक बस बार भी लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे कनेक्शन कैसे होगा, मैंने समझो Phase वायर इधर लगा दिया टू पोल के ऊपर एक साइड में, और दूसरी बार जो न्यूट्रल वायर लगा दिया। उसके बाद मैं क्या करूंगा, न्यूट्रल वायर को मैंने बस बार में लगा दिया और Phase लाइन को मैंने जो सिंगल पोल एमसीबीज लगे उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया।
इसके बाद मैं लोड कनेक्ट करता हूं। तो लोड में क्या होगा, फेज मेरा इधर से जुड़ेगा सिंगल पोल एमसीबीज के साथ में, और जो न्यूट्रल रहेगा वो डायरेक्टली बस बार में जोड़ देंगे, यानी कि न्यूट्रल बस बार हो गया। अभी आपको क्या लगता है इसमें कुछ खामी और एक है? सोचो सोचो जरा, वीडियो को पॉज करके आराम से सोचो। चले मैं बता देता हूँ, जिन लोगों ने सोचा या लिखा कमेंट में बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे और एक कनेक्शन रह जाता है जो कि मेन रहता है आपका अर्थिंग का। तो अर्थिंग के लिए भी बस बार लेके आप अर्थिंग के अंदर जोड़ सकते हो, और बस बार से हम लोग हर एक लोड को ऊपर अलग से सप्लाई दे सकते हैं या अर्थिंग कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये होता है पूरी तरह से एक, ये समझो आपका घर का डायग्राम है, ये इतना छोड़ दो, ये आपके समझो बिल्डिंग का रहेगा, यहाँ पे एक घर का आया है। ठीक है, तो इस तरह से आप लगा सकते हो। मैंने आपको बताया कि थ्री, आप, आप में से कोई लोग डेढ़ छाने रहते हैं जो कमेंट में लिखते हैं कि गलत है, तो गलत नहीं है। मैंने थ्री पोल को एक्सप्लेन किया कि मैंने थ्री पोल एमसीबीज क्यों लिए हुए। आप चाहे तो सिंगल ये थ्री पोल में तीनों एक ही साथ में कनेक्ट कर सकते हो, ये दो की जरूरत नहीं रहती है, लेकिन मैंने लोड को आगे चल के डिस्ट्रीब्यूशन करना, इसके लिए मैंने थ्री पोल को लिया है। I hope कि आपको समझ में आ रहा है कि डायग्राम कैसे रहता है, थ्री पोल distribution board या थ्री पोल distribution board का कनेक्शंस कैसे किया जाता है। ओके दोस्तों, अगर आपको online courses करना है तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दे तो मैं पूरी जानकारी आपको व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा दूंगा। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूले अपने दोस्तों के साथ में। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि मेरे जो भी नए वीडियोज आएगा उसको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। याद रखिए कमेंट में जरूर लिखिए कि आपको अगला वीडियो कौन सा चाहिए, तो मैं जरूर उसको बनाने की कोशिश करूंगा। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.